कैसे हो तुम लोग आई होब तुम सभी अच्छे होगे देखो यार काफी सारे questions आए इस video को मैं काफी simple रखने वाला हूं काफी short रखने वाला हूं जादा मैं इसमें कुछ इसा interesting का सा करने की कोशिश नहीं करूंगा simple रखने वाला हूं ता कि तुम लोग मेरी जो मैं बोलने वाला हूं उसको तुम अंडरस्टेंड कर पाऊ और सिंकैल तुमको पता है आट मेरी किमाव और अनल पर आथ रखने को दोख भी हभी मेरी हां चेलन्ज थै कमाटकर रूटर केशल हूं पहले तो create करता था वो अभी तुछ क्यों ने create कर रहा what is the reason सबसे पहली बात जो भी मैं reason अपने explain कर रहा हूं उससे पहले जो भी तुम लोगों ने अभी तक मेरे channel पर horror vlogs देखे horror challenges देखे उसके बारे में मैं तुम को कुछ बताना चाहता हूं जितने भी horror challenges थे, वो horror challenges में क्या होता है hugging, कि हम ट्राइट करते हैं, कि हम उसको जितना हो सके उतना real बना सके हैं, तो basically हम काफी सारे जो elements होते हैं बार से, वो हम उसमें add करते हैं, हम उसमें थोड़ा suspense add करते हैं, ताकि वो video मतब थोड़ा interesting बन पाए, okay so मैंने भी वह सेम चीज़े की बहुत सारी चीज़े जो तुम वीडियो में देखते हो ना उसमें हो सकता है that थोड़ी चीज़े उसमें रियल है and थोड़ी चीज़े उसमें जो है वह एक्स्ट्रा एड़ेड है ताकि वह वीडियो बहुत ही मस्त और अमेजिंग बन सके और दूसरी चीज़ जो तुम होरर व्लॉग्स देखते थे वह होरर व्लॉग्स बैसिकली मैंने जितना हो सका मेरे अंट से मैंने ट्राइ किया मेरे स्टार्टिंग पॉइंट था वह अब जितना हो सका मैंने उसको जितने हॉंटेड वे में मतलब मैं क्रियेट कर सकता था इं मेरा interest वह वहा करता था बट अभी after you know जब तुम grow up होते हो एंड तुमारे सामने इतनी सारी broaden होती है ना चीजह तो basically तुमारे interest change होते हैं and अभी एक mind में है कि मेरे को क्या create करना है that is मुझे जो है अभी देखो मैंने तुमको बता आता that जब मैंने vlogging मतलब किया life इतनी happening निया जितनी हम vlog में basically दिखाते है ठीक है तो मेरे को यह मालूम पड़ा that life isn't that happening जितनी हम show करते है अभी तक मैंने channel पर जो भी तुमारे सामने videos upload किये that were vlogs उसमें challenges थे and basically उसमें ऐसे videos थे जहां पर मैंने मेरे perspectives और मैंने basically topics पर discuss किया as a normal guy मेरी life इतनी happening निया कि मैं basically vlogs ही vlogs create करता रहूं और मुझे ऐसे topics पिना जहां पर basically मैं थोड़े खुलके अपने opinion रख सकूं and मेरे perspectives रख सकूं that what I think about that topic and मैं तुम लोग के सामने present कर सकूं तो I basically loved these two things और मेरे को क्या हुआ न that let's combine these two things and create something new so अभी जो तुम लास्ट मेरे 4-5 videos देख रहे हो channel पे वो basically यही थे and अभी मैं तुमको यह अश्वर करना चाहता हूं that जितने भी I mean the next videos मेरे channel पे आएंगे वो सारे ऐसे ही होंगे जितने भी different topics जो मुझे लगेगा that caution you have to make a video on this topic मैं उस basically उस topic को select करूंगा and ऐसे जितने भी topics होंगे उस सारे topics पे हम discuss करेंगे जितना उसको entertaining and interesting बना सकता हूं and basically जितना intellectual and funny बना सकता हूं उतना मैं try करूंगा मेरे end से उस video को create करने का and I hope कि जो मैं ये नया अपना chapter शुरू करना हूं ठीक है chapter तो काफी पहले शुरू हो गया था but I know that चीजे मतलब change होती है and I think that you guys will accept it and जितने भी आगे videos आने वाले है I can assure you that वो काफी crazy होने वाले है you know we are youtubers and we basically अपनी गलतियों से सिखते है and we try to entertain you guys as much as we can your time changes your interest changes and I wanted to serve you guys something which has some little purpose so guys अभी से जितनी भी वीडियो मैं इस चैनल पर अपलोड करूंगा वो सारे तुम देख रहे होगे different topics होंगे and उसको मैं जितना interesting बना सकता हो ना वो वीडियो उतनी interesting रहेगी I'll give my best उसमें थोड़ा सा vlogging का mixture रहेगा and थोड़े मेरे opinions मेरे perspectives रहेंगे मेरे points रहेंगे and I hope के वो वीडियो full of entertainment और जितना interesting and intellectual हो सकता है वो वीडियो उतना crazy रहे I hope I hope कि मैंने तुमारे जितने भी questions थे उन सभी को answer कर दिया and you are gonna see something amazing in this journey जो आने वाले videos है so keep waiting for them I just wanted to keep it as short and as simple I can I am very real with you so in this video में इतना ही मैं मलता हूँ तुमको किसी और एक next video मैं किसी peace out